हेलो एवरीवन, आज हम लोग पढ़ेंगे role of essential elements in plant, जो कि bsc botany fifth semester का टॉपिक है। इसे पिछले वीडियो में हमने आप लोग को बता दिया था कि प्लांट में साठ क्या होते हैं, एलिमेंट्स पाए जाते हैं, ठीक है। डिफरेंट टाइप्स के जो मिनरल्स पाए जाते हैं कितने प्लांट में साठ होते हैं, जिसमें से हमारे क्या होते हैं, तीस जो होते हैं सभी प्लांट्स में पाए जाते हैं एंड तीस जो होते हैं कुछ स्पेशल प्लांट में ही पाए जाते हैं। वो भी ये जो तीस सभी प्लांट में पाए जाते हैं, इसमें से हमारे जो सोलह होते हैं वे essential elements होते हैं एंड जो चौदह होते हैं ये नॉन इसेंशियल होते हैं, ठीक है। तो ये जो हमारे essential elements हैं, आज हमें इन्हीं essential elements के बारे में पढ़ना है। तो ये सोलह जो essential elements हैं, इन्हें हमने दो पार्ट में कैटेगराइज किया था, एक macro न्यूट्रिएंट में, एक किया था माइक्रो न्यूट्रिएंट में, जिसे हमने आप लोग को ट्रिक से याद करना भी बताया था। देख लीजिए, ये ट्रिक था, हमने आप लोग को इसके बारे में याद करना बताया था। तो ये जो आप देख रहे हैं ये एलिमेंट्स जो कि सोलह एलिमेंट्स हैं, इन्हीं एलिमेंट्स को क्या करना है, आज हमें इन्हीं एलिमेंट्स के बारे में पढ़ना है कि यदि किसी भी प्लांट में यदि इन एलिमेंट्स की क्या हो जाए, कमी हो जाए, तो हमारे प्लांट्स में क्या देखने को मिलेगा, ठीक है। तो चलिए हम देखते हैं कि इसका रोल क्या है हमारे प्लांट में। तो आप लोग को ये समझ आ गया होगा किसके बारे में पढ़ना है, essential elements in plant. Plant में जो essential elements पाए जाते थे, जिसको हमने macro nutrient and micro nutrient में बांटा है, उन्हीं एलिमेंट्स को पढ़ना है। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं नाइट्रोजन के बारे में, क्योंकि हमारे प्लांट में सबसे ज़्यादा नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम ये पाया जाता है। तो सबसे पहले हम इसके रोल को ही देख लेते हैं। देखिए, नाइट्रोजन जो होता है मेजर कंस्टिट्यूएंट होता है आप protein, nucleic acid, vitamins and hormones. क्या बताया इसमें कि जो नाइट्रोजन होता है यह प्रोटीन में पाया जाता है। आप लोग देखे होंगे एमिनो एसिड को बनाते समय कि एमिनो एसिड में क्या होता है, नाइट्रोजन पाया जाता है और एमिनो एसिड से बनता है हमारा प्रोटीन में। एंड न्यूक्लिक एसिड में भी आपने देखा होगा कि जो नाइट्रोजनी बेसिस बने होते हैं उसमें पाया जाता है हमारा नाइट्रोजन, ठीक है। एंड विटामिन्स में भी पाया जाता है एंड हार्मोन्स में भी हमारा नाइट्रोजन पाया जाता है। और आगे है it is essential for the all type of metabolic activities. जो भी हमारे मेटाबॉलिक एक्टिविटीज होती है प्लांट में उसमें क्या होता है, इसेंशियल होता है। And photosynthesis, respiration, cell growth, cell division and reproductive growth में भी ये क्या होता है, आवश्यक होता है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा absorb mainly as N O three minus, जिसको कि हम क्या कहते हैं, नाइट्रेट कहते हैं, ठीक है। एन ओ थ्री माइनस को हम कहते हैं nitrate and N O two minus जिसको कि हम क्या कहते हैं, नाइट्राइट कहते हैं। एंड अमोनियम आयन, इसके रूप में क्या होता है कि ये प्लांट में, प्लांट के द्वारा इसको लिया जाता है, ठीक है।
जो नाइट्रोजन होता है उसको nitrate, nitrite and ammonium ion के रूप में प्लांट एब्जॉर्ब करता है। एंड essential न्यूट्रिएंट रिक्वायर करता है by plant in greatest amount, मतलब कि जो भी हमारे essential nutrient होते हैं ये प्लांट जो होता है यह बहुत अधिक अमाउंट में लेता है, मतलब जो नाइट्रोजन होता है प्लांट में बहुत ही ज़्यादा मात्रा में लिया जाता है। ये सब देखिए नाइट्रोजन के क्या है फंक्शन है कि नाइट्रोजन प्लांट में क्या-क्या काम करता है, ठीक है। आगे देखिए हमने ट्रिक लाया है आपके लिए नाइट्रोजन के जो भी फंक्शन है उसको याद करने का, ठीक है। इसका ट्रिक क्या है कि मैम को पसंद नहीं है वाराणसी की नाइट, ठीक है, मैम को पसंद नहीं है वाराणसी की नाइट। ये क्या है, नाइट्रोजन के जो जो काम होते हैं उसको याद करने का ट्रिक है। देखिए इसमें मैम में यम से हमारा है मेटाबॉलिकली एंड ए से है एक्टिव सेल, ठीक है, एंड फिर जो लास्ट में एम बच रहा है इससे हमारा मेरिस्टेमेटिक टिश्यू, मतलब कि एक जो नाइट्रोजन होता है मेटाबॉलिकली एक्टिव सेल में आवश्यक होता है एंड मेरिस्टेमेटिक टिश्यू में इसकी आवश्यकता होती है। इसमें मेरा जो पसंद है पी से इसमें क्या है प्रोटीन कंस्टिट्यूएंट, मतलब नाइट्रोजन किसमें पार्ट करता है, प्रोटीन कंस्टिट्यूएंट में भी पार्टिसिपेट करता है। एंड नहीं में देखिए एन से हमारा है न्यूक्लिक एसिड कंस्टिट्यूएंट, मतलब जो न्यूक्लिक एसिड पाया जाता है उसमें भी ये पार्टिसिपेट करता है नाइट्रोजन। जैसे कि आप न्यूक्लिक एसिड में देखे होंगे कि न्यूक्लिक एसिड में जो नाइट्रोजनी बेसिस बने होते हैं वे प्यूरिन एंड पिरामिडिन से बने होते हैं, जिसमें कि नाइट्रोजन भी हमारा पार्टिसिपेट करता है। एंड है में हमारा एच से क्या है हार्मोन्स होता है, मतलब हार्मोन्स को बनाने में भी नाइट्रोजन पार्टिसिपेट करता है। एंड वाराणसी में हमारे भी से देखिए, भी से होता है विटामिन्स, विटामिन्स को बनाने में भी क्या करता है, इसका एक रोल होता है। एंड की में देखिए सी से जो होता है क्लोरोफिल्स को बनाता है एंड नाइट में एन से हमारा होता है नाइट्रोजन को, ठीक है। जो नाइट्रोजन होता है ये किसमें किसमें देखिए पार्टिसिपेट करता है, मतलब जो ये नाइट्रोजन जो है ये हमारा क्लोरोफिल्स को बनाने में, विटामिन्स को बनाने में, हार्मोन्स को बनाने में, न्यूक्लिक एसिड में, प्रोटीन्स में and metabolically active cell, meristematic tissue, इन सभी में क्या करता है पार्टिसिपेट करता है। ये इसका क्या है फंक्शन है, ठीक है। आगे नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट हमारा है nitrogen is major part of the chlorophylls molecules and is therefore necessary for the photosynthesis. वही बताए थे हमने आपको कि जो नाइट्रोजन होता है क्लोरोफिल्स को बनाने में भी क्या करता है पार्टिसिपेट करता है, मतलब क्लोरोफिल्स में भी उसका बहुत ही बड़ा रोल होता है, क्योंकि वो जो क्लोरोफिल्स होता है वो क्या करता है, क्लोरोफिल से आप लोग जानते होंगे कि जो फोटोसिंथेसिस की क्रिया होती है क्लोरोफिल्स की सहायता से ही की जाती है, ठीक है। आगे अब क्या है कि यदि हमारे प्लांट में नाइट्रोजन की क्या हो जाए डिफिशियंसी, मतलब कमी यदि हो जाए नाइट्रोजन की, तो प्लांट में क्या-क्या सिम्टम्स देखने को मिलेंगे। तो देखिए यदि हमारे प्लांट में नाइट्रोजन की डिफिशियंसी हो जाती है तो स्लो ग्रोथ होता है एंड यूनिफॉर्म येलोविश Of the older leaves are usually the first symptoms of the nitrogen deficiency. मतलब यदि प्लांट में नाइट्रोजन की डिफिशियंसी हो जाती है तो जो लीव्स होते हैं वे सब क्या होते हैं, सबसे पहले येलो होने लगते हैं, ठीक है, जिसको कि हम क्लोरोसिस नाम भी देते हैं। देखिए ये इस प्रकार से होता है। क्लोरोसिस में आप देखेंगे जो लीव्स होते हैं, देखिए यदि नाइट्रोजन की कमी होगी तो लीव्स क्या होते हैं, इस प्रकार से येलो कलर में आ जाते हैं, ठीक है। और इस यही जो फिनोमिना होती है इसी को हम कहते हैं क्लोरोसिस। ये आगे बताया गया है कि जो nitrogen deficiency plant produce small than normal fruit, मतलब क्या बताया है कि नॉर्मल फ्रूट के अपेक्षा जिस प्लांट में नाइट्रोजन की डिफिशियंसी होती है वे प्लांट क्या करते हैं कि छोटे जो होते हैं, छोटे जो फ्रूट्स नॉर्मल फ्रूट्स की अपेक्षा उनका जो फ्रूट होगा वो छोटा होगा, लीफ भी उनका छोटा होगा एंड सूट भी उनका क्या होता है, छोटा होता है। और वो क्या होता है कि नॉर्मल जो प्लांट होते हैं उनकी अपेक्षा अच्छे से ग्रो नहीं कर पाता है, ठीक है। जो भी इनका लीफ हो गया, फ्रूट हो गया, सूट हो गया, मतलब पूरा आल प्लांट जो होता है नाइट्रोजन की कमी से नॉर्मल की अपेक्षा जैसा नॉर्मल प्लांट होता है उस प्रकार से ये ग्रो नहीं कर पाएगा, उसमें कुछ न कुछ कमी रह जाती है, ठीक है। अगला है हमारा the leaves become yellow and its phenomena is called chlorosis. ये हमने आप लोग को बताया था कि जो लीफ होते हैं वे येलो कलर के हो जाते हैं, इस फिनोमिना को कहते हैं क्लोरोसिस। नेक्स्ट है हमारा poor development of the root and shoot system, मतलब कि जो डेवलपमेंट होता है रूट यानी जो प्लांट का जड़ होता है और उसका सूट यानी जो उसका तना होता है उसका डेवलपमेंट अच्छे से नहीं हो पाता है यदि नाइट्रोजन की कमी हो जाती है तब। एंड नेक्स्ट है हमारा फ्लावरिंग इज रिड्यूज, मतलब जो फ्लावर्स यानी जो प्लांट पे फूल आते हैं वे क्या हो जाते हैं, रिड्यूज मतलब कम होने लगते हैं, ठीक है। और नेक्स्ट है हमारा necrosis of tissue at the advance stage. यदि प्लांट में नाइट्रोजन की कमी होने लगती है तो उसमें यदि बहुत ही ज़्यादा हो जाती है तो उसमें क्या होता है कि प्लांट का नेक्रोसिस होने लगता है। नेक्रोसिस का मतलब कि क्या होता है कि जो टिश्यू होती है उसकी क्या होने लगती है, डेथ होने लगती है, मतलब प्लांट जो होता है धीरे धीरे सूखने लगता है। नेक्स्ट है हमारा फास्फोरस के बारे में। नाइट्रोजन के बारे में आप लोगों ने देख लिया, फास्फोरस के बारे में देख लीजिए। तो फास्फोरस को हम सिंबल पी से रिप्रेजेंट करते हैं और इसके फंक्शंस को देख लीजिए तो इसमें क्या होता है, इन फोटोसिंथेसिस एंड रेस्पायरेशन में जो फास्फोरस होता है इसका मेजर रोल होता है एनर्जी स्टोरेज में and transfer of ATP and ATP DPN and TPN में, ठीक है। ADP, ATP and DPN, TPN में इसका क्या होता है, मेजर रोल होता है फास्फोरस। नेक्स्ट है हमारा phosphorus is a part of RNA and DNA structure. जो फास्फोरस होता है वह आरएनए और डीएनए के स्ट्रक्चर्स को बनाने में एक मेन रोल को प्ले करता है। जब आप लोगों ने आरएनए एंड डीएनए की संरचना को देखा होगा तो उसमें क्या होता है कि जो इसका स्टैंड बना होता है वह फास्फोरस एंड शुगर से ही मिलकर के बना हुआ होता है, जो कि क्या होता है जेनेटिक कोड को रखे हुए होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा phosphorus require large quantities in the young cells, मतलब कि जो लार्ज हमारे यंग सेल्स जो होते हैं वे क्या करते हैं कि उनमें फास्फोरस जो होते हैं लार्ज क्वांटिटी में होते हैं। Such as shoot and root tip, जो सूट एंड रूट का टिप होता है उसमें। Whereas metabolic is high and cell division is rapid, जहाँ पे सेल डिवीजन बहुत ही ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है वहाँ पे क्या होता है फास्फोरस बहुत ही ज़्यादा होता है। नेक्स्ट है हमारा phosphorus aid in the root development, flowers initiation and seed and fruit development. Seed और फ्रूट के डेवलपमेंट में फास्फोरस जो होता है मेन रोल को प्ले करता है। और यदि फास्फोरस की डिफिशियंसी यानी कमी हो जाए तो प्लांट में कौन से रोग देखने को आपको मिलेंगे। यदि प्लांट में फास्फोरस की कमी हो जाती है तो phosphorus is needed in the large quantities during the early stage of cell division. The initial overall symptoms is slow, weak and stunt growth. मतलब इसमें क्या बताया कि यदि फास्फोरस की कमी हो जाती है, फास्फोरस जो होता है सेल डिवीजन के लिए बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होता है, यदि कमी हो जाती है तो जो प्लांट होता है उसका ग्रोथ जो होता है अच्छे से नहीं हो पाता है, वह बहुत ही स्लो ग्रोथ करने लगता है। ठीक है, क्योंकि फास्फोरस ही हमारा डीएनए आरएनए की संरचना को बना रहा है और सेल डिवीजन में पार्टिसिपेट कर रहा है। यदि वो नहीं रहेगा तो इसकी जो ग्रोथ होने लगती है वो क्या होती है, बहुत ही धीमी हो जाती है। नेक्स्ट है हमारा premature leaf fall due to chlorosis. Premature मतलब कि जो हमारा लीफ होता है वह मेच्योर नहीं हुआ रहता है, फिर भी वो क्या होने लगता है, गिरने लगता है। किसके दौरान? क्लोरोसिस होने की वजह से। क्योंकि फास्फोरस में भी यदि हमारे प्लांट में फास्फोरस की कमी हो जाए तो उससे भी क्या होने लगता है, क्लोरोसिस होने लगता है। इससे पहले आप जब नाइट्रोजन में देखे हैं तो नाइट्रोजन में भी यदि नाइट्रोजन की कमी हो रही थी तो उससे भी क्या हो रहा था कि प्लांट में क्लोरोसिस यानी जो उनकी पत्तियाँ थी वो येलो कलर में हो जा रही थी और ज़्यादा होने पे उसमें नेक्रोसिस होने लग रहा था। सेम रीजन इसमें भी है कि इसमें भी जब क्या होता है कि इसमें जब कमी होने लगती है फास्फोरस की तो उसमें जो पत्तियाँ होती हैं वे क्या होती हैं कि क्लोरोसिस एंड नेक्रोसिस की वजह से क्या होती हैं, गिरने लगती हैं। ठीक है, नेक्रोसिस का मतलब टिश्यू डेथ, मतलब कि जो प्लांट होता है वो सूखने लगेगा। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा leaf may become dark to blue green in colour, मतलब कि जो लीफ होता है वह डार्क ब्लू ग्रीन कलर में होने लगता है।
नेक्स्ट है हमारा पोटेशियम के बारे में, ठीक है, कि अभी तक हमने आप लोग को किसके किसके बारे में बता दिया, नाइट्रोजन के बारे में बता दिया एंड फास्फोरस के बारे में बता दिया, ठीक है। अब आप देखिए पोटेशियम के बारे में, तो इसका सिंबल देखिए, यहाँ पे सिम्टम्स नहीं, इसका सिंबल रहेगा, ठीक है। सिंबल देखिए तो इसको हम पोटेशियम को के से रिप्रेजेंट करते हैं, जो कि अवेलेबल होता है टू प्लांट में के प्लस आयन के रूप में पाया जाता है, ठीक है। जो प्लांट इसको लेता है वो किस रूप में लेता है, के प्लस आयन के रूप में लेता है। एंड इसका फंक्शंस क्या होता है प्लांट में, तो देखिए इसके फंक्शंस को देख लीजिए। तो the present of potassium is vital for the plant growth because potassium is known to be the an enzyme activator that promotes metabolism. मतलब क्या बताया है कि जो पोटेशियम होता है यह एक वाइटल रोल को प्ले करता है कि इसमें प्लांट के ग्रोथ में। क्यों? क्योंकि जो पोटेशियम होता है ये क्या करता है, एंजाइम को एक्टिवेट करता है, जिससे कि क्या होता है कि जो मेटाबॉलिज्म होता है हमारे प्लांट में वो क्या होता है, वो भी बढ़ता है, ठीक है, जिससे कि हमारे प्लांट का ग्रोथ अच्छे से होता है। एंड नेक्स्ट है हमारा मेंटेन एनायन केटायन बैलेंस, मतलब जो एनायन केटायंस होते हैं उसको क्या करता है कि मेंटेन करके रखता है कि वो एक सही अमाउंट में ही रहें, ठीक है। Involve in the protein synthesis, किसमें इन्वॉल्व होता है, प्रोटीन सिंथेसिस, मतलब प्रोटीन्स को बनाने में भी पोटेशियम क्या करता है, हेल्प करता है। एंड नेक्स्ट है हमारा in opening and closing of stomata, stomata कब ओपन होगा एंड कब क्लोज होगा, इसमें भी ये हेल्प करता है पोटेशियम। एंड नेक्स्ट है हमारा एक्टिवेशन ऑफ एंजाइम, एंजाइम को एक्टिवेट करने में, ठीक है, पोटेशियम क्या करता है, मेन रोल प्ले करता है। And maintain of turgidity of cell, turgidity का मतलब क्या होता है कि जो प्लांट बॉडी होता है वो क्या होता है, बहुत ही अच्छे से रहता है, मतलब स्वस्थ रहता है, हेल्दी रहता है, ठीक है। तो उसकी टर्जिडिटी को बनाए रखने में भी पोटेशियम क्या करता है, मेन रोल अपना प्ले करता है। तो ये इसका क्या हो गया, फंक्शंस हो गया कि पोटेशियम क्या क्या काम करता है किसी भी प्लांट में यदि प्रेजेंट है तो। अब आप देखिए इसकी डिफिशियंसी से प्लांट में कौन कौन से सिम्टम्स आपको देखने को मिलेंगे। तो देखिए यदि इसकी डिफिशियंसी हो जाती है प्लांट में तो क्या होता है कि मोस्ट कॉमन सिम्टम्स क्या है, क्लोरोसिस का हो जाना, ठीक है। मतलब इसमें भी क्या होगा, जो लीफ होते हैं प्लांट के वो क्या होते हैं, येलोविश होने लगते हैं, ठीक है। And the size of seed, जो सीड यानी बीज का जो साइज होता है, and fruit and quality of their production is reduce, मतलब कि जो फ्रूट हो गया, सीड हो गया, इसका साइज छोटा हो जाएगा और जो फ्रूट एंड सीड जो इसमें बन रहे हैं वो क्या होते हैं, सब कुछ क्या हो जाता है, छोटे हो जाते हैं, ठीक है, मतलब उनका साइज छोटा हो जाता है। नेक्स्ट है हमारा सल्फर के बारे में। तो सल्फर के काम में देख लीजिए कि इसका फंक्शंस क्या होता है। It is a constituent of two amino acid methionine and cysteine, मतलब कि जो सल्फर होता है वह मिथियोनिन एंड सिस्टीन को बनाने में क्या करता है, मेजर रोल को प्ले करता है, ठीक है। It is involve in the synthesis of some vitamins, जैसे कि थियामिन्स हो गया एंड बायोटिन्स हो गया, ठीक है। आप लोग जानते होंगे थियामिन्स एंड बायोटिन्स क्या है, विटामिन बी के ही रूप हैं, ठीक है।
एंड कोएंजाइम ए को बनाने में क्या करता है ये रोल, मतलब कि इम्पोर्टेंट रोल को प्ले करता है। और यही यदि क्या हो जाए कि सल्फर की कमी हो जाती है किसी भी प्लांट में तो क्या होता है, यदि प्लांट में सल्फर की कमी होने लगती है तो इसमें भी क्या होता है, क्लोरोसिस हो जाता है। मतलब सबसे पहला सिम्टम्स यही आपको देखने को मिलेगा कि लीफ जो होते हैं येलो कलर में होने लगते हैं। और इसकी डिफिशियंट यदि बहुत ही ज़्यादा कमी हो जाती है तो प्लांट आर स्मॉल, बहुत ही छोटा हो जाता है, with small and often narrow leaves. और उसके लीफ जो होते हैं वे क्या होते हैं, पतले हो जाते हैं। मतलब प्लांट की साइज भी छोटी हो जाएगी और लीफ भी हमारे पतले होने लगते हैं, ठीक है। एंड मैग्नीज, ठीक है, मैग्नीज के बारे में देख लीजिए तो इसको हम जो प्लांट होता है वह एम एन टू प्लस के रूप में लेता है, ठीक है। और इसके फंक्शंस को देखिए, इसका फंक्शंस क्या होता है, इट एक्टिवेट्स सेवरल एंजाइम। क्या करता है, कुछ एंजाइम को क्या करता है, एक्टिवेट करता है, जिसमें इन्वॉल्व होता है फोटोसिंथेसिस। जो एंजाइम हमारे फोटोसिंथेसिस में इन्वॉल्व होते हैं उसको एक्टिवेट करता है। आगे आप लोग को पढ़ना है अगले चैप्टर में इन सब चीज़ों के बारे में, तो हम आप लोग को उसमें पढ़ाएंगे। और किसमें, रेस्पायरेशंस में एंड नाइट्रोजन मेटाबॉलिज्म में क्या करता है कि ये एक इम्पोर्टेंट रोल को प्ले करता है। ओके, आगे इसका डिफिशियंसी देखिए, मतलब इसकी कमी से क्या होता है, तो यदि हमारे प्लांट में मैग्नीज की कमी हो जाती है, ठीक है, ये मतलब एम एन टू प्लस की यदि कमी हो जाती है तो क्या होता है, क्लोरोसिस होने लगता है and grey spot on leaf. Leaf पे आप देखे होंगे चकते पड़ जाते हैं, धब्बे नुमा होते हैं ना ग्रे कलर में, तो वही इसमें बताया कि जो उस पे होते हैं लीफ पे क्या हो जाएंगे, ग्रे स्पॉट आने लगते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा कैल्शियम के बारे में, ठीक है। जो essential element हमारा कैल्शियम है उसको जो प्लांट होता है सी ए टू प्लस के रूप में लेता है। आप देख रहे हैं अधिकांश जो प्लांट होता है वो एलिमेंट को आयंस के रूप में ही ले रहा है। ओके, नाइट्रोजन में भी आपने देखा था नाइट्रेट नाइट्राइट इन्हीं रूप में ले रहा था। इसी प्रकार देखिए कैल्शियम में भी क्या है, कैल्शियम टू प्लस के आयन के रूप में ले रहा है, ठीक है। अब इसमें देखिए इसका काम क्या होता है, तो इसका काम है it is require for the synthesis of cell wall during cell division. मतलब ये क्या करता है, सिंथेसिस मतलब बनाता है सेल वाल को सेल डिवीजन के दौरान। मतलब जब सेल का डिवीजन होता रहता है, एक सेल से दो सेल्स, दो से चार, इस प्रकार यदि जब बनते रहते तो उसमें क्या होता है, आप लोग को पता होगा कि जो प्लांट सेल होते हैं उसके चारों तरफ क्या पाया जाता है, सेल वाल पाई जाती है। तो सेल वाल को बनाने में क्या करता है, कैल्शियम हेल्प करता है। इट एक्टिवेट सेवरल एंजाइम, मतलब कुछ एंजाइम को क्या करता है, एक्टिवेट करने में भी वो हेल्प करता है। लाइक जैसे कि एटीपीएच, फॉस्फोलाइपेज alpha amylase ETC. इन सबको क्या करता है कि एक्टिवेट करने में हेल्प करता है जो कैल्शियम होता है। Play important role in the regulating metabolic activity, मतलब कि जो भी हमारा मेटाबॉलिक एक्टिविटी प्लांट में होता है उसको क्या करता है, रेगुलेट करने में कैल्शियम जो होता है वह हेल्प करता है। और क्या करता है, it help formations of spindle apparatus. आप देखे होंगे कि जब सेल का डिविजन्स होता है तो स्पिंडल फाइबर्स बनते हैं ना, जैसे कि एक न्यूक्लियस में आप देखेंगे इस प्रकार से जब सेल का डिविजन्स होता है तो क्या होता है कि यहाँ पे क्या होते हैं, यहाँ पे कुछ इस प्रकार से स्पिंडल्स फाइबर्स दोनों साइड से बने हुए रहते हैं ना। तो यही बताया है कि ये क्या किसमें हेल्प करता है, स्पिंडल एपरेटर्स को बनाने में क्या करता है, कैल्शियम हेल्प करता है। नेक्स्ट है हमारे यदि कैल्शियम की डिफिशियंसी हो जाती है, ठीक है, यदि कमी हो जाती है प्लांट में तो क्या होता है, जब कैल्शियम की कमी हो जाती है तो सबसे पहले हमें देखने को क्या मिलता है कि जो younger leaf and tissue growth is in inhibited and plant have bushy appearance, ठीक है, कि मतलब जो हमारे लीफ होते हैं वे क्या होते हैं कि इनहिबिटेड मतलब कि वो इनहिबिट होने लगते हैं, छोटे होने लगेंगे या फिर बहुत ही कम निकलने लगेंगे, कुछ इस प्रकार का, ठीक है। और वो क्या होते हैं, ब्लसी अपीयरेंस देते हैं। नेक्स्ट हमारा नेक्रोसिस होने लगता है। नेक्रोसिस मतलब कि क्या होते हैं कि उनका डेथ होने लगता है, ठीक है। जो प्लांट टिश्यू होते हैं उसका क्या होता है, वे धीरे धीरे नष्ट होने शुरू कर देते हैं और धीरे धीरे यदि बहुत ही ज़्यादा इसकी कमी हो जाती है तो क्या होता है कि जो प्लांट होता है वो सूख जाता है, ठीक है। आगे हमारा आयरन, यदि प्लांट में आयरन की कमी हो जाती है तो क्या होता है, इसके फंक्शंस को देखिए पहले। आयरन का काम क्या होता है हमारे प्लांट में, ठीक है। तो आयरन का काम क्या होता है प्लांट में, the plant iron is involve in the synthesis of chlorophylls and it's essential for the maintain of chloroplast structure and functions. इसमें क्या होता है कि आयरन किसमें काम करता है, तो ये सिंथेसिस करवाता है किसका, क्लोरोफिल्स का, जो कि आप लोग को पता होगा क्लोरोफिल्स की वजह से ही जो पत्तियां होती हैं उसका कलर कैसा होता है, ग्रीन होता है। एंड क्लोरोफिल्स हमारा जो होते हैं फोटोसिंथेसिस में हेल्प करता है, ठीक है। तो उसको क्या करती है कि बनाने में हमारा हेल्प करता है जो आयरन होता है, और जो क्लोरोप्लास्ट का जो स्ट्रक्चर्स होता है उसको और उसके फंक्शंस को क्या करता है, मेंटेन करता है। अब यदि डिफिशियंसी देखें कि यदि आयरन की कमी हो जाती है तो क्या होगा, तो without iron the plant leaf do not receive the oxygen they need, मतलब जितना आवश्यकता होता है प्लांट की लीफ को ऑक्सीजन की उतना वे क्या करते हैं, रिसीव नहीं कर पाते हैं। They can not produce sufficient chlorophyll. और वो क्या होता है कि आयरन क्या कर रहा है, देख ही रहे हैं कि आयरन क्लोरोफिल्स को बना रहा है, और आयरन की ही यदि कमी हो जाती है तो आप लोग को पता है जब जिसकी जो बना रहा है वही यदि कम है तो क्या होगा कि वो नहीं बनेगा, तो क्लोरोफिल क्या होता है, कम बनने लगता, मतलब सुफिशिएंट अमाउंट में जितना चाहिए उतना बन नहीं पाता है, ठीक है। इफ आयरन डिफिशियंसी, यदि आयरन की कमी हो जाती है, continue older leaves will also start to show chlorosis, जो कि हमारे लीफ होते हैं वो क्या होते हैं कि उसमें भी क्लोरोसिस होने लगता है, ठीक है, और वो भी क्या होने लगते हैं, येलो कलर के होने लगते हैं। अब नेक्स्ट है हमारा जिंक के बारे में। तो जिंक हमारा जो होता है इसमें क्या इसका फंक्शन देखिए तो इट इज रिक्वायर होता है in the synthesis of auxin. Auxin जो हार्मोन्स होता है प्लांट का, आप लोग को पता होगा, तो उसमें क्या होता है कि इसके सिंथेसिस में रिक्वायर होता है, जो कि प्लांट में ये हार्मोन्स पाया जाता है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है। It has important role in the synthesis of tryptophan. Tryptophan एक एमिनो एसिड होता है, आप लोग को पता होगा, तो इसको भी सिंथेसिस करने में ये हेल्प करता है जो जिंक होता है। और इसकी यदि कमी होने लगती है प्लांट में तो क्या होगा, इसकी कमी में क्या होता है कि स्टंटेड ग्रोथ होता है एंड क्लोरोसिस ऑफ लीव्स इसमें भी, एंड स्मॉल लीव्स होती हैं, ठीक है, लीफ जो होती हैं वे छोटी होने लगती हैं। नेक्स्ट है हमारा कॉपर के बारे में, ठीक है। तो देखिए यदि कॉपर्स का फंक्शंस क्या है, यदि प्लांट में रहेगा तो क्या-क्या काम करेगा, इट इज इसेंशियल होता है for overall metabolism in plant, ठीक है। ये क्या होता है, यहाँ पे प्लांट रहेगा, प्लांट के मेटाबॉलिज्म में क्या होता है, इसेंशियल होता है, मतलब आवश्यक होता है, इसेंशियल होता है फोटोसिंथेसिस एंड रेस्पिरेशंस में। प्लांट में फोटोसिंथेसिस होता है एंड रेस्पिरेशंस होता है, तो उसमें भी ये हेल्प करता है, ठीक है। और यदि इसकी कमी हो जाती है तो क्या हो जाता है, the its end tip being to turn white और पेल येलो कलर में जो उसका प्लांट होता है वो हो जाता है। नेक्स्ट देखिए मोलिब्डेनम के बारे में, ठीक है। तो it is essential for nitrogen fixation, मतलब कि किसमें आवश्यक होते हैं, नाइट्रोजन फिक्सेशंस में। आप लोग को पता होगा नाइट्रोजन फिक्सेशंस कुछ हमारे जैसे जेटोबैक्टर्स होते हैं जो कि रूट में पाए जाते हैं, ये नाइट्रोजन को फिक्सेशन करते हैं, मतलब नाइट्रोजन को तोड़ देते हैं किसमें, नाइट्राइट एंड नाइट्रेट के रूप में, जो कि जो कि हमने आपको बताया था कि जो प्लांट होते हैं वे नाइट्रोजन को किस रूप में ले रहे थे, नाइट्रेट के रूप में ले रहे थे या फिर किस रूप में, नाइट्राइट के रूप में ले रहे थे, ठीक है, इसी रूप में न ले रहे थे। तो ये क्या करते हैं, नाइट्रोजन फिक्सेशन, मतलब जो भी नाइट्रोजन किसी भी रूप में आ रहा है उसको तोड़ देते हैं नाइट्रेट एंड नाइट्राइट में। कौन सा तोड़ता है, मोलिब्डेनम, ठीक है। और इसकी यदि कमी हो जाती है तो क्या होने लगता है, इसकी कमी से क्या होता है, nitrate accumulate in the leaves. Leaves में हमारा जो नाइट्रेट होता है वो एक्यूमुलेट होने लगता है, मतलब इकट्ठा होने लगता है, and the plant can not use them, और इसका यूज नहीं कर पाता है टू मेक प्रोटीन, प्रोटीन्स को बनाने में, क्योंकि अंदर जब जाता है नाइट्रेट के रूप में चला जाता है तो वो क्या करता है, उसको और भी तोड़ते हैं और उसका यूज करते हैं, और वहाँ पे वो तोड़ नहीं पाते हैं, जिससे कि क्या होता है वो इकट्ठा होने लगता है और उससे क्या होता है प्रोटीन्स नहीं बन पाता है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा बोरॉन के बारे में देख लीजिए, uptake and utilization of C A two plus.
ये किसके में सी ए टू प्लस को लेने में क्या करता है, हेल्प करता है जो बोरॉन होता है, ठीक है। It is involve in the functioning of cell membrane and pollen germination में क्या करता है, जो सेल मेम्ब्रेन और पोलन का पोलन ग्रेन जो जर्मिनेशन होता है उसमें भी क्या होता है कि ये हेल्प करता है। इट इज रिस्पॉन्सिबल होता है for the cell elongation and differentiation, मतलब सेल को इलोंगेट करने में और उसको डिफ्रेंशिएट करने में कि किसका कौन सा काम होगा उसके लिए ये क्या होता है, बोरॉन जो होता है हेल्प करता है। डिफिशियंसी देखिए, यदि हमारे बोरॉन्स की कमी हो जाती है प्लांट में तो उससे क्या होता है कि death of meristem and reduce fertility, मतलब कि जो मेरिस्टेम की डेथ हो जाती है और उसके फर्टिलिटी रिड्यूस हो जाती है। तो इससे क्या होगा, जो प्लांट होता है वो उसका ग्रोथ नहीं हो पाएगा, अच्छे से बढ़ नहीं पाएगा और उसकी फर्टिलिटी भी क्या हो रही है, कम हो जा रही है, मतलब कि जो प्लांट होता है उसमें फूल नहीं आएगा और वो फ्रूट नहीं देगा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्लोरीन के बारे में कि जो क्लोरीन होता है जिसको कि हम क्या कहते हैं, सी एल से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। तो इसको प्लांट जो होता है सी एल माइनस आयन के रूप में लेता है, ठीक है। और इसकी यदि कमी हो जाती है, डिफिशियंसी हो जाती है, तो उससे क्या होता है कि जो लीफ होते हैं, लीफ का टिप विल्टिंग होने लगता है एंड उसमें भी क्लोरोसिस होने लगता है। और इसका क्या का क्या होता है, इसका फंक्शंस हमारे प्लांट में, तो ये क्या करता है कि जो क्लोरीन होता है play an important role in the cell divisions of root and leaves. Leaves में एंड रूट में जो सेल डिविजन्स होता है उसमें क्या करता है, इम्पोर्टेंट रोल को प्ले करता है, ठीक है, मतलब बहुत ही ज़्यादा योगदान देता है। अब उसके बाद देखिए मैग्नीशियम के बारे में, तो मैग्नीशियम जो होता है एम जी से इसको हम करते हैं रिप्रेजेंट, और प्लांट इसको किस रूप में लेता है, तो प्लांट इसको M G two plus magnesium two plus ion के रूप में लेता है, ठीक है। यदि इसके फंक्शंस के बारे में देखेंगे तो magnesium is the main constituent of the chlorophyll, ये भी क्लोरोफिल का क्या होता है, मेन कंस्टिट्यूएंट होता है, ठीक है। It help the association and dissociation of ribosomal unit. आप लोग को पता होगा जो राइबोसोमल होते हैं उसके टू सब यूनिट होते हैं ना, एक बड़ा होता है एक छोटा सा होता है। तो इसमें क्या होता है कि जो मैग्नीशियम आयन होते हैं वही क्या करते हैं कि वही निर्धारित करेंगे कि कभी, क्योंकि आप लोग को पता है ये दोनों सब यूनिट अलग-अलग होते हैं। जब हमें किसका आरएनए का सिंथेसिस करना रहता है, आरएनए से प्रोटीन्स का सिंथेसिस करना रहता है, तो ये तब जाके दोनों सब यूनिट हमारे आरएनए से आकर के जुड़ते हैं। तो ये एक सब यूनिट जुड़ा, उसके बाद हमारा दूसरा सब यूनिट जुड़ेगा, जिसमें कि हमारे जो मैग्नीशियम आयन होते हैं ये क्या करते हैं, हेल्प करते हैं इनको जुड़ने में। और यही क्या करते हैं, जब हमारा प्रोटीन्स बन जाता है तो वही डिसोसिएट, मतलब उस दोनों जो सब यूनिट होते हैं उनको तोड़ भी देते हैं, ठीक है। तो डिसोसिएशन में भी हेल्प करते हैं एंड किसमें, एसोसिएशन में भी हेल्प करते हैं जो मैग्नीशियम आयन होते हैं। इट आल्सो एक्टिवेट करते हैं, एंजाइम्स को भी एक्टिवेट करते हैं। Use in synthesis of nucleic acid, जिसका कि हम न्यूक्लिक एसिड के सिंथेसिस में यूज करते हैं, ठीक है। डिफिशियंसी देखिए, यदि कमी हो जाती है मैग्नीशियम की तो तब क्या होता है कि जो डेड एंड नेक्रोटिक एरिया होता है वो कैसा दिखने लगता है, पर्पल स्पॉट में दिखने लगता है, ठीक है। कैसा दिखेगा, पर्पल कलर में दिखने लगेगा। And premature falling of leaf, मतलब जो होते हैं मेच्योर जो लीफ होते हैं वे क्या होने लगते हैं, धीरे धीरे अब गिरने लगते हैं इसकी कमी होने की वजह से। एंड हमारा अगला है निकेल के बारे में, ठीक है। निकेल जो होता है इसका फंक्शंस देखेंगे तो ये इन्वॉल्व होता है in the metabolism of urea, ठीक है। यूरिया के मेटाबॉलिज्म में ये इन्वॉल्व होता है। एंड नेक्स्ट हमारा है कार्बन, हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन के बारे में। तो ये क्या हेल्प करता है, synthesis of cell wall, cell wall को बनाने में हेल्प करता है। ऑक्सीडेशन को, रिडक्शन को, क्योंकि आप लोग को पता होगा कि हमारा जब हाइड्रोजन जुड़ता है, हाइड्रोजन निकलता है, तभी तो ऑक्सीडेशन रिडक्शन होता है। तो इसमें भी क्या करता है कि ये हमारा हाइड्रोजन जो होता है इसमें हेल्प करेगा ऑक्सीडेशन रिडक्शन में। और क्या करता है, डिटर्मिनेशन ऑफ पीएच, पीएच को मेंटेन करने में भी ये क्या करता है, हेल्प करता है। और ये अधिकांश पाया कहाँ से जाता है, तो आप लोग देख ही रहे हैं अधिकांश ये कहाँ से पाया जाएगा, सी ओ टू से प्लांट ले लेता है एंड एच टू ओ से ले लेगा, क्योंकि इसे लेना ही क्या है, इसे लेना है कार्बन लेना है, हाइड्रोजन लेना है, ऑक्सीजन लेना है, इन्हीं दोनों से प्लांट जो होता है इस एलिमेंट्स को ले लेता। तो आप लोग को समझ में आ गया होगा कि अभी तक हमने आप लोग को क्या क्या बताया है। तो देखिए इससे पिछले वीडियो में हमने जो आप लोग को बताया था, जितने भी एलिमेंट्स आप लोग को बताए थे कि कौन-कौन से एलिमेंट्स इसमें पाए जाते हैं, तो इन सभी एलिमेंट्स के बारे में देखिए हमने आप लोग को पढ़ा दिए कि कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन से का, इसका फंक्शंस क्या होता है, नाइट्रोजन, इसके फंक्शंस, डिफिशियंसी, इन्हीं सब एलिमेंट्स जो कि हमारे प्लांट्स के लिए essential elements थे हमारे, उन्हीं सब एलिमेंट्स के बारे में हमने आप लोग को बताया है, ठीक है। तो यदि वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।